हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो की अगर हम बात करें तो केवल एक ही शेयर की बातचीत यहाँ पे होने वाली है। सो स्टॉक देखा गया फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है, फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस में एंगेज्ड है। एंड अगर फिलहाल की स्थिति की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, तो वो भी इस स्टॉक के लिए काफ़ी अच्छी देखने को यहाँ पे मिल रही है। मतलब जिस प्रोजेक्ट्स की हम लोग को बात देखने को यहाँ पे मिल रही है, वो प्रोजेक्ट अगर इस कंपनी को यहाँ पे मिल गया तो डेफिनेटली वो लाइफ चेंजिंग प्रोजेक्ट भी यहाँ पे इनके लिए साबित यहाँ पे हो सकता है। इतना बड़ा प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड प्रोजेक्ट की बात करें दोस्तों तो ये प्रोजेक्ट किन का हम लोग को ड्रीम प्रोजेक्ट भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है, तो नितिन गडकरी जी का भी। सो नितिन गडकरी जी आप सभी लोगों को पता है वापस यहाँ पे रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री की अगर हम लोग बात करें तो वो हैंडल करते हुए देखने को मिल रहे हैं। 2014 से लेके अभी तक, 2014 में भी उन्होंने हैंडल किया, 19 से लेकर 24 तक भी उन्होंने हैंडल किया एंड अभी 24 से लेकर आगे भी वही हैंडल यहाँ पे करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। एंड अलग-अलग चीज़ें उन्होंने यहाँ पे सामने रखी। आप सभी लोगों को पता है जो भी अभी मिनिस्टर यहाँ पे बन चुके हैं, जो भी मिनिस्ट्री को हैंडल कर रहे हैं, सो हर किसी ने अपने अपने सेक्टर से रिलेटेड आने वाले दिनों में वो क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे करने वाले हैं उससे रिलेटेड रोड मैप उन्होंने सामने यहाँ पे रखा हुआ है। वैसे अगर हम लोग नितिन गडकरी जी की भी बात करें तो उन्होंने भी काफ़ी सारे पॉइंट्स फिलहाल तो सामने रखे हुए, बट अगर हम लोग एक प्रोजेक्ट की बात करें दोस्तों तो कौन सा, यस, इलेक्ट्रिफिकेशन की अगर हम लोग बात करें, हाईवे इलेक्ट्रिफिकेशन, ये जो काम रहेगा दोस्तों ये काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। इलेक्ट्रिफिकेशन मतलब आप अभी जैसे कि देख रहे हो रास्ते पे जो गाड़ियाँ चलती है पेट्रोल डीजल के ऊपर ही चलती है, बट अगर आप ऊपर देखोगे, यस, इस प्रकार की जो तारें रहती है, ये तारें हम लोगों ने कहाँ पे देखी है, यस, आप लोगों ने देखी होंगी रेलवेज पे। यस, रेलवे जो हम लोग को कुछ जगह पे जो चलती हुई देखने को मिल जाती है, खास करके जब वो किसी भी सिटीज़ के अंदर एंटर यहाँ पे कर लेती है, वहाँ पे आप लोगों को इस प्रकार की इलेक्ट्रिक तारी देखने को यहाँ पे मिल जाती है एंड उसी को कनेक्ट करके रेलवे हम लोग को मूव होते हुए देखने को मिल जाती है। जैसे इस चीज़ को छोड़कर वो आगे यहाँ पे बढ़ जाती है, रेलवे की अगर हम बात करें तो फिर वो डीजल के ऊपर काम करते हुए देखने को मिल जाती है। सो सेम ऐसा ही कॉन्सेप्ट यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन का, हाईवे इलेक्ट्रिफिकेशन का सरकार लाने की कोशिश यहाँ पे कर रही है, जहाँ पे आप देख सकते हो इस प्रकार से गाड़ियाँ, खास करके जो बड़ी गाड़ियाँ जो हम लोग को चलते हुए देखने को मिलेगी इनिशियल स्टेज पे, वो यहाँ पे इन तारों को पकड़कर यहाँ पे आगे बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगी। तो इस चीज़ के चलते पेट्रोल डीजल की भी ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगी एंड इलेक्ट्रिसिटी के माध्यम के हिसाब से वो क्या करेंगे, हाईवे को भी क्रॉस यहाँ पे कर पाएंगे। इस प्रकार का प्रोजेक्ट हम लोग को फिलहाल तो चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है एंड इस प्रकार के मल्टीपल काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स हम लोग को भविष्य में भी देखने को मिलेंगे। इसकी प्लानिंग भी नितिन गडकरी जी ने यहाँ पे बोल के रखी हुई थी। सो फिलहाल हम लोगों ने देखा था कि गवर्नमेंट 6000 किलोमीटर का ये इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड जो है, हाईवे से रिलेटेड जो प्रोजेक्ट देखने को यहाँ पे मिल रहा है, कौन सा प्रोजेक्ट, जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया कि उससे रिलेटेड जो ओवरहेड पावर लाइन्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है, उसके चलते वो गाड़ियों को यहाँ पे पावर सप्लाई यहाँ पे करेंगे। तो इस प्रकार का प्रोजेक्ट हम लोग को भविष्य में देखने को यहाँ पे मिल सकता है। ऑलरेडी अगर देखा गया तो ये इलेक्ट्रिक केबल हाईवेज की अगर हम लोग बात करें तो दिल्ली से लेकर जयपुर इसका जो डिस्टेंस है वो कवर करते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो इस चीज़ के चलते दो घंटे के अंदर अंदर सो इस प्रकार के काफ़ी सारे हाईवेज हम लोग को बनते हुए देखने को यहाँ पे मिलेंगे। एंड इन हाईवेज की अगर हम लोग बात करें, आप चाहो तो इनको ई हाईवेज भी यहाँ पे कह सकते हो। तो इसका काम TATA POWER को बड़े स्तर के ऊपर यहाँ पे मिल सकता है। इसकी पॉसिबिलिटी काफ़ी हायर लेवल पे हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, क्योंकि अगर ये इस प्रोजेक्ट के एग्जीक्यूशन की बात करें तो इसके लिए चाहिए काफ़ी ज़्यादा पैसा। एंड TATA group के पास ही सिर्फ इतना पैसा है कि इस प्रकार के वो प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट यहाँ पे कर पाए करके। तो इसीलिए अगर TATA POWER को इस प्रकार का अगर प्रोजेक्ट अगर मिल जाता है, अभी देखा गया तो एनडीए की सरकार आ चुकी है एंड डेफिनेटली वो इस प्रकार के मल्टीपल प्रोजेक्ट्स यहाँ पे प्लान यहाँ पे कर सकते हैं एंड TATA POWER को इस प्रकार के प्रोजेक्ट्स यहाँ पे मिल सकते हैं। तो ऑलरेडी अगर देखा गया TATA POWER हम सभी लोगों को पता है रिन्यूएबल एनर्जी में काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, जहाँ पे अगर आप देखोगे उनकी जो कमाई है थर्टी परसेंट के आसपास धीमे धीमे मतलब कंट्रीब्यूशन बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। पहले जनरेशन एंड ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन का ही काम हुआ करता था, अभी वन थर्ड काम अगर देखा गया तो रिन्यूएबल एनर्जी के चलते ही मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। प्लस उसी के साथ साथ चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर में भी ये कंपनी काम करते हैं एंड प्लस अभी ये हाईवे इलेक्ट्रिफिकेशन का भी काम अगर इनको मिल जाता है सो बहुत ही ज़बरदस्त पोर्टफोलियो इनका हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। एंड इसी फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस के चलते TATA POWER का नक्शा भी बदल चुका है, जो कि हम लोग पिछले पाँच साल से देख ही रहे हैं। वरना अगर आप चेक करोगे तो कई साल से कंपनी एक ही दायरे में चल रही थी, इनफैक्ट बारह साल से सिर्फ और सिर्फ स्टॉक नीचे ही जा रहा था। सो पूरा जो गेम चेंज यहाँ पे हुआ है वो इस प्रकार के प्रोजेक्ट्स के चलते ही TATA POWER में गेम चेंज यहाँ पे हुआ है। एंड अगर इसी प्रकार की चीज़ें हम लोग को आगे बढ़ते हुए देखने को मिलेगी तो TATA POWER काफ़ी अच्छा काम करते हुए भी देखने को मिल जाएगा। बैलेंस शीट की बात करें, कंपनी की बैलेंस शीट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, पंद्रह हज़ार साढ़े पंद्रह हज़ार करोड़ के रिजर्व्स नजर आते हैं। कर्जे की बात करें तो यस, कर्जा भी रहता है कंपनी की और तेरह सवा तेरह हज़ार करोड़ का कर्जा भी long term borrowing, short term borrowing भी छः हज़ार करोड़ का कर्जा है। कर्जा होना कोई पाप नहीं होता है, बट प्रोवाइडेड आप उस कर्जे का सही ढंग से इस्तेमाल करो एंड कंपनी के बिजनेस को बड़ा करो। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करें तो केवल 600 करोड़ का ही कैश देखने को मिल रहा है। सो पावर कंपनी के बैलेंस शीट वैसे भी देखा गया ओके ओके रहते हैं, तो वैसे ही बैलेंस शीट देखने को मिल रहा है। Then electric vehicle charging station की बात करें तो 2025 तक एक लाख ईवी चार्जिंग स्टेशन से सेटअप करने का प्लान लेकर चल रहे हैं, उसमें से 50% तो काम इनका यहाँ पे हो चुका है, बाकी 50% हम लोग को आने वाले इसी एक डेढ़ साल में देखने को मिलेगा। उसमें भी अगर देखा गया 10-20% का काम यहाँ पे हो चुका है। हाँ, ऑब्वियसली हम यहाँ पे कह सकते हैं सरकार जो बीच में यहाँ पे बोल रहे थे पेट्रोल डीजल को जीएसटी के अंडर लेकर आएंगे, अगर वो देखा गया एक्चुअल में अगर ऐसी चीज़ें हो जाती है तो हाँ, फिर इन कंपनीज के लिए सरदर्द साबित यहाँ पे हो सकता है, because इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर वो खर्चा यहाँ पे कर रहे हैं, फिर वो मेहनत भी पानी में जाते हुए देखने को मिल जाएगी। बट ये चीज़ें इतनी भी ईजी नहीं है, because इसमें काफ़ी हैवी लेवल का पॉलिटिक्स भी इन्वॉल्व रहते हुए देखने को मिल जाता है। मार्केट कैप की बात करें तो डेढ़ लाख करोड़ का मार्केट कैप TATA POWER का हम लोग को देखने को मिल जाता है। एंड कंपनी के पीएनएल की भी बात करेंगे तो धीमे धीमे करके, जैसे आपको पता है कि ओवरऑल पीएनएल में हम लोग को इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं कि दो का तीन हो गया, चार हो गया, सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट है हम लोग को रिन्यूएबल एनर्जी का पोर्टफोलियो कितना बड़ा हो रहा है, क्योंकि वही चीज़ है जिसके ऊपर सरकार का कोई अभी तक रेस्ट्रिक्शन नहीं है। बाकी पावर जनरेशन, डिस्ट्रीब्यूशन, ट्रांसमिशन में सरकार के ढेरों सारे हम लोग को रेस्ट्रिक्शंस देखने को मिल जाते हैं। सो रिन्यूएबल एनर्जी अगर देखा गया फिलहाल तो फ्री बर्ड के हिसाब से यहाँ पे वो सेक्टर काम करते हुए देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे 47 परसेंट अप्रॉक्सीमेटली प्रमोटर के पास है, साढ़े नौ परसेंट एफ के पास है। डी भी देखेंगे तो पंद्रह परसेंट, साढ़े पंद्रह परसेंट एंड पब्लिक की बात करेंगे सत्ताईस अट्ठाईस परसेंट की होल्डिंग पब्लिक की भी हम लोग को अच्छी खासी देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो कुल मिला के हम यहाँ पे कह सकते हैं अच्छा खासा well balance share holding pattern भी TATA POWER का हम लोग को नजर यहाँ पे आ रहा है। सो कंपनी देखा गया तो कोई बुरी कंपनी तो है नहीं। हाँ, अलग अलग रिपोर्ट्स निकलते रहते हैं, बीच में रिपोर्ट निकाली थी कि 25 परसेंट CRASH होगा, किसी का ये मानना है कि 30 परसेंट CRASH होगा, किसी का मानना ये है 40 परसेंट CRASH होगा। और CRASH के पीछे का रीज़न क्या बताया था कि देखा गया तो TATA POWER जितना कमाई कर सकता था उतना तो कमाई यहाँ पे कर चुका है, इसके आगे बढ़ने के लिए जिस प्रकार की एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होनी चाहिए वो तो नज़र नहीं आएगी करके ये उनके रिपोर्ट का ये मानना था। अभी कितना सच कितना झूठ आप सभी लोगों को बताया वो तो वक्त में ही पता यहाँ पे चल जाएगा। प्लस अगर देखा गया TATA POWER जिस सेगमेंट में यहाँ पे काम कर रहा है एंड यहाँ पे ज़बरदस्त कंपटीशन भी देखने को मिल रहा है, इनका ये जो इतना बड़ा जो प्रोजेक्ट देखने को मिल रहा है हाईवे इलेक्ट्रिफिकेशन की अगर हम लोग बात करें थ्रू केबलिंग, तो इस प्रोजेक्ट में अगर कोई बड़ा कंपटीशन इसके लिए आ सकता है तो वो है अदानी ग्रुप, क्योंकि अदानी ग्रुप के पास भी इतना भयंकर पैसा देखने को मिल जाता है या फिर इनके पास कॉन्टैक्ट है जिस चीज़ के चलते फंड रेज यहाँ पे कर ही लेते हैं, कर्जा विर्जा इनको मिल ही जाता है। तो अदानी ग्रुप डेफिनेटली इनको इस सेगमेंट में क्या कर सकता है, अच्छी खासी टक्कर जरूर यहाँ पे दे सकता है। वरना अगर ओवरऑल अगर हम लोग परफॉर्मेंस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो TATA POWER फिलहाल तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं नितिन गडकरी जी ने यहाँ पे इस पॉइंट से रिलेटेड भी काफ़ी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस यहाँ पे की है। प्लस हाई ग्रीन वे की अगर हम लोग बात करें, हाईवेज की बात करें, उसके ऊपर भी उनका ज़बरदस्त फोकस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो आने वाले नेक्स्ट पाँच साल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो TATA POWER के लिए ये वाला प्रोजेक्ट काफ़ी बड़ा गेम चेंजर यहाँ पे साबित हो सकता है। अब ये देखने वाली बात है इससे रिलेटेड और कितने ज़बरदस्त टेंडर्स यहाँ पे निकलते हैं एंड अगर उसमें भी अप्लाई करने से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ तो TATA POWER ही उसमें सबसे बड़ा दावेदार हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है करंट सिनेरियो के हिसाब से। बट देखा गया तो इसमें और भी हम लोग को अलग अलग प्लेयर्स भी लेटर ऑन ऐड होते हुए देखने को मिल सकते हैं। सो ठीक है दोस्तों, जितनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी सारी कवर कर ली। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो थम्स अप दे सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।